नमस्कार, जै जोहार क्या आप भी गवर्मेंट एक्जाम्स की तयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी नेमोरी टेकनिक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि यहां 10 से अधिक गवर्मेंट एक्जाम्स क्रैक करने वाले और सीजी व्यापम टॉप करने वाले योगेंद्र सर सीजी पिएससी और सीजी व्यापम के अंतरगत होने वाले सभी एक्जाम्स की तयारी कराएं तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेज है तो बी दे बेस्ट लण फ्रॉम दे बेस्ट कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच कहोना चुनियत योगेंद्र साहू क्लासेज फर्स्ट रैंक को और करे अपने CG व्यापम CG PSC का सपना साकार डाउनलोड दी आप नाउ ठीक है चालो करें कल का याद हुआ था ठीक है कल का समझ आया था आपको हाँ अभी थोड़ा भूल गये थोड़ा तो याद होगा ना चालो थोड़ा याद है वही बहुत अपने लिए आप लोगो में थोड़ा है की पूरा है पूरा है चेलो बढ़िया देखो कौन है न्यायमूर्ति डी वाई चंद्र चूड कौन है न्यायमूर्ति डी वाई यह इसको वाले में न यह सब चापना है और इसमें यह दोनों वस ठीक है याद रहेगा यह राज वै ठीक है भाई थोड़ा आसी ठूली कम करो है न क्या पढ़ रहे हैं न्यायमूर्ति डी वाई चंद्र चूड इसका पूरा नाम क्या है धनंजा यसवन चंद्र चूड ठीक है तो यह सर्विष न्याले की कौन ए क्या नाम है डी वाई चंद्र चूड इणके पीता जी डी वाई चंद्र चूड के पिता जी का नाम क्या था? यश्वंत विश्णू चंद्रचोड ये 16 नंबर के थे? 16 नंबर के मुख्य नायदिश थे इनके पिता जी और ये कौन से नंबर के है? 50 नंबर के अभी वर्तमान में भी कौन है? यही है, ठीक है? याद रहेगा? इनके जो पिता जी थे उनका कारेकाल सबसे लंबा कारेकल था ठीक है? तो ऐसा पुछा जाएगा सरवोज न्याले में कौन से मुख्य नायदिश का कारेकाल सबसे लंबा था? तो ये अश्वंत विश्णू चंद्र चोड़का याद रहेगा? ठीक है? ये नोट कर लेना याद रहेगा? सबसे कम कारेकाल फिर किसका रहेगा? तो सबसे कमल नायदिश का है? उनका नाम है कमल नायदिश याद रहेगा? clear है? तो अभी कौन है? सरवोज न्याले का मुख्य नायदिश? इनके पिता जी का नाम या स्वांत विष्णू चंद्रचोड इनका कारेकाल सबसे लंबा था याद रहेगा सबसे कम कौन से मुग्या नायद इसका कारेकाल था कमल नरायन का याद रहेगा पीछे आपको मेडम ठीक है दो चार मिनिट बाद उस टेम भी याद रहना चाहिए आगे बढ़ें उसके बाद अनिल लोहाटी अनिल लोहाटी नाम में लोहार है और सबसे ज़्यादा लोहार रेल में रहता है तो ये भारती रेलवेबोर्ट के नविंतम CEO है ठीक है कौन है ये नविंतम CEO कहां के भारती रेलवेबोर्ट के याद रहेगा एप पीछे तो अनिल लोहाटी क्या है भारती रेलवेबोर्ट के नविंतम CEO है और डीवाई चंद्र चुड क्या थे हाँ सर्वोच नियाले के मुख्या नायदी इस कौन से नमबर के और इनके पिता जी का नाम क्या था दो कौन से नमबर के थे ठीक है सर्वोच नियाले में कौन से नायदीस का कारकाल कम है ठीक है कम था किसका कमल नरायन का सबसे लंबा कारकाल किसका था ठीक है उनके बेटे का नाम क्या है जो कौन से नंबर के है याद रहेगा ठीक है अनिल लोहाटी कौन है ठीक है भारती रेलवेबोट के CEO याद रहेगा उसके बाद प्रवीन कुमार स्रिवास्तो प्रवीन कुमार स्रिवास्तो कौन है केंदरी सतर्तायो के कार्य वाहक है केंदरी सतर्तायो के कार्य वाहक है केंदरी सतर्तायो को क्या बोलते इंगलिश में CVC Central Vigilance Commission ठीक है जिसको हिंदी में क्या बोलते है केंदरी सतर्तायो कौन है प्रवीन कुमार स्रिवास्तो ठीक है से विसी सेंटरल विजिलेंस कमिशन याद रहेगा उसके कारे वहाँ कौन है प्रवीन कुमार स्रिवास्तो ठीक है अब केंद्री सतर्तायो का काम क्या है सरकार के बहुत सारे डिपार्टमेंट रहते हैं डिपार्टमेंट में बहुत सारे करमचारी काम कर रहे हैं, तो वो क्या ना कर दे, भरस्टाचाना कर दे, तो उस पे ये निगरानी रखता है, ठीक है किंद्री सतरता आयो, आ रहा है समझ में, भरस्टाचान ना हो पाए करके, तो उसका कारवाहत कौन है, प्रवीन कुमार स्रिवास्तो याद रहेगा ठीक है कौन अनिलो हटी ठीक है भारती रेलो बोट के सीई हो उसके बाद अरुन गोयल अरुन गोयल कौन अरुन गोयल चुनाव आयुक्त है ठीक है अरुन गोयल कौन है चुनाव आयुक्त याद रहेगा अरुन गोयल चुनाओ आयोग्द मुख्य निर्वाचन आयोग्द कौन है राजीव कुमार याद रहेगा राजीव कुमार क्लियर है मडम पीछे ठीक है तो अरुन गोयल कौन है चुनाओ आयोग्द मुख्य निर्वाचन आयोग्द कौन है राजीव कुमार ठ भार्ती रेल्वे बोर्ट के C.O. और प्रमिन कुमार स्रिवास्तो, C.V.C. ठीक है? याद रहेगा. आपको सर, कौन आनिल्लो हटी? C.O. ठीक है. प्रमिन कुमार स्रिवास्तो, C.V.C. अरुन गोयल, चुनाव आयोग्ध। और मुख्या निर्वाचन आयोग्ध। राजी कुमार्ण। ठीक है मैड़म, चीक विक जिस्त कान में कुछ हो। उसके बाद के जी बाला कृष्णन। तो के जी बाला कृष्णन क्या है? देखो, अब बहुत सरे जैसे दली तुलित लोग जो रहते हैं, वो अपना धर्मांतर करा लेते हैं, धरम का परिवर्थन करा लेते हैं, ठीक है अब धरम परिवर्थन कराने के बाद उनको आरक्षन मिलना चाहिए कि नहीं? इसके लिए एक कमिटी बनाये गया है, ठीक है? एक समीती बनाये गया है, उस समीती के अध्यक्ष कौन है? के जी बाला कृष्णन। याद रहेगा तो के जी बाला कृष्णन कौन है? पक्का? ठीक है, क्या, अब जैसे कुछ जैसे छोटे जाती के लोग या दलित लोग जो रहते हैं, वो क्या करते हैं, अपना धर्मानतर करा लेते हैं, मतलब धरम का परिवर्तन करा लेते हैं, किसी और धरम में चले जाते हैं, ठीक है, तो जब धरम का परिवर्तन कराते हैं, तब उनक कौन है के जी बाला कृष्ण है याद रहेगा ठीक है अरुन को यल कौन है याद है चुनायोग मुखिय निर्वाचन आयोग राजे कुमार अनुनलोहटी प्रभीन कुमार स्रिवस्तो थीविस से ठीक है डीवाई चंद्रचूड कौन से नमबर के चिपजेश्टीस है ठीक है याश्वंद विष्णू चंद्रचोड, ठीक है, जिनका कारकाल सबसे लंबा था और कम, याद रहेगा, उसके बाद, उसके बाद मलिका अर्जुन खडगे ठीक है मलिका अर्जुन खडगे ये कौन है कांग्रेस राष्ट्री दल के अध्यक्ष है तो कांग्रेस के अध्यक्ष कौन है मलिका अर्जुन खडगे ठीक है याद रहेगा राहूल गांधी नहीं है आप राहूल गांदी सोच रहे थे न, तो राहूल गांदी नहीं आ, मलिका अर्जुन खड़ के है, क्या, कांग्रेस के अधियक्ष, राहूल गांदी क्या है, सांसद है, कहा से सांसद है, केरला के वाहिनार से, आए रहा है समझ में, ठीक है, आप लोका डिसकसन कतम हो गया, केजी बाला कृष्णन दर्मांतर के लिए जो आरक्षन देना है कि निवो समीति के अधियक्ष है ठीक है केजी बाला कृष्णन अरुन कोयल चुनाओ आए मुख्य निर्वाचन आयू ठीक है प्रमीन कुमार श्रिवास्तो ठीक है अनिल लोहाटी डीवाई चंद्र चूड च पचासमे नंबर के इसल वे नंबर के फिर उसके बाद नल्ला थम्भी क्लाई सेल वी अनम है नल्ला थम्भी क्लाई सेल वी ये कौन है व्यग्यानिक वाध दौगिक अनुसंधान परिशत की प्रथम महिला महानी देशत है ठीक है डैरेक्टर जन्रल है ठीक है C.S.I.R. की पहली महिला डारेक्टर जनरल है कौन? नल्ला थम्भी, क्लाई सेल भी याद रहेगा? लिथिया मायन बैटरी के छेतर में इन्टम महत्पून योगदान है लिथिया मायन बैटरी कहां यूज करते हैं लिथिया मायन बैटरी? इलेक्ट्रिक कार में? मुबाईल में? चिप रहता है बैटरी नहीं रहता? तो फिर बैटरी किसे बनता है? लिथिया मायन बैटरी तो याद रखना नल्ला थम्भी, क्लाई सेल भी क्या है? CSIR की पहली महिला मैनेजिंग डिरेक्टर है याद रहेगा? CSIR की इंदिम क्या बोले? वैग्यानिक एवं मौद्दौगिक अनुसंधान परिसद ठीक है? यह देखो आप बोलो उसके बाद मृत्यूंजे कुमार नरायन ठीक है? यह क्या जनगन्ना आयुक्त है? कौन? मृत्यूंजे कुमार नरायन याद रहेगा? मरने के बाद जनगन्ना हो रहा है और कितने लोग बचे हैं? तो जनगन्ना मृत्यूंजे याद रहेगा? आपको सर याद रहेगा? कौन है? जनगन्ना है? मृत्यूंजे बस मृत्यूंजे कुमार नरायन ठीक है? याद रहेगा उसके बाद पंकर्ष त्रिपाठी देखे ओ इसको कालिन भाईया नहीं जानते अब कालिन भाईया को नहीं जानते जिनका बेटा मुन्ना त्रिपाठी रबका अधार लिंका बूल रहा है भाई तो यह क्या है केंदरी निर्वाचन आयोग द्वारा इनको क्या बना दिया गया नैशनल आइकन 2022 ठीक है किनको पंकर्ष त्रिपाठी को समझ गया है आप लोगों के लिए कालिन भाईया होंगे लेकिन है कौन यह पंकर्ष त्रिपाठी नैशनल आइकन है याद रहेगा अब इनको क्यों नैशनल आइकन बनाए गया है मद दाताओं के मद क्या कराना है चुनाओं के संबंदी जागरुकता फैलाना है ठीक है चुनाओं संबंदी जागरुकता फैलाने के लिए इनको नैशनल आइकन बनाए गया है कि इनको कालिन भई याद रहेगा आपको सर खीक है प्यार से सब क्या बोलते इनको कालिन भई है उसके बाद संजय अगरवाल तो इनकी अध्यक्षिता में MSP विशय से सम्मंदि 26 सदेशी समीति का गठन किया गया तो एक समीति बनाया गया जिसमें 26 लोग है और उनकी अध्य है अगरवाल अब यह समीति क्यों बनाया गया MSP के विशय पर ठीक MSP मतलब minimum support price अब जैसे सरकार गेहू यहू खरीता है ना गेहू फिर चावाल वगरा खरीता है तो उसके लिए एक price का निर्धारन कर दिया गया है ठीक है नमालो 500 रुपे निर्धारन कर दिया गया गया ग कम मैं नहीं खरीदूँगा कम से कम इतने में तो खरीदूँगा ही खरीदूँगा आ रहे समझ में उसे इक बोल देते minimum support price नियूंतम समर्थन मुल लिए याद रहेगा तो नियूंतम समर्थन मुल के लिए जो समीति बनाया गया उसके अध्यक्ष कौन है ठीक है याद रहे उसके बाद है हेमन सोरेन हेमन सोरेन कौन है जारकन के मुख्य मंतरी है जारकन जानते हो हमारे देश में एक राज्य है जिनका नाम है जारकन वहाँ के मुख्य मंतरी कौन है हेमन सोरे याद रहेगा आपको याद रहेगा मड़म कौन है हेमन सोरेन जारकन के प्रधान मंतरी मुख्य मंत्री ए ठीक है सहीं करना तो मुख्य मंत्री है हेमन सुरेन अब इनके बारे में क्यों पढ़ रहे है क्योंकि ये आ गए है लाब के पत पर आ रहे है समझ में तो इनकी विधान सभा की जो सदेसेता वो समाप्त हो सकती है अगर यह साबित हो गया तो ठीक है अब यह लाप का पत क्या होता है पता है आपको पता है क्या होता है गौर्वन्मेंट जोब नहीं रहना चाहिए तो अभी मैं लाप के पत में हूँ तो जैसे सरकार से directly या indirectly किसी भी तरीके के सुविधा या किसी भी तरीके का income प्राप्थ हो रहा है क्या बुला सरकार से directly या indirectly किसी भी तरीके से कोई सुविधा या कोई income प्राप्त हो रहा है वो लाब के पद में आ जाता है ठीक है तो मंत्रियों के लिए क्या qualification रहता है अगर आपको मंत्री बनना है तो भारत का नागरिक होना चाहिए फिलाना धिमका साल होना चाहिए आपक प्राप्तर था ओपी चोधरी ठीक है वो चुनाव लड़ने वाले थे तो क्या हुआ उन्होंने अपना पहले अपने पस से रिजाइन किया उसके बाद चुनाव लड़े और हार भी गए और नौकरी भी गया ठीक है आपको असी आ रही उनका नौकरी गया ठीक है याद रह ठीक है तो लाब के पत का आर्टिकल कौन सा है एक सो दो को का सब सेक्शन का तनुछेद एक सो दो याद रखना ठीक है उसके बाद आगे बढ़ते हैं ठीक है अब राज सभा में दो टाइप के सदस रहते हैं एक मनुनीत और एक निर्वाची ठीक है कितने टाइप के सदस रहते हैं राज सभा में मनुनीत और एक निर्वाची समझ आया कितने टाइप के रहते हैं मनुनीत और निर्वाची अब जो मनुनीत रहते हैं कुल कितने सदस मनुनीत होते हैं राज सभा में बारा बारा होते हैं मिर भाई कितने होते हैं टोटल बारा जिसको न्यूक्त कौन करता है, ठीक है, राश्पती न्यूक्त करता है, इसलिए उसको मनोनी सदस बोला जा रहा है, क्योंकि राश्पती न्यूक्त कर रहा है, ठीक है, तब उस बारा सदस्यों में से, चार सदस्यों को अभी न्यूक्त किया जा रहा है, ठीक है, आ रहा है याद रहेगा एक विजेंद्र है एक विरेंद्र है एक पीटी उशा है एक इलैया राजा है याद रहेगा पीटी उशा क्या बोलते इनको उड़न परी याद रहेगा इलैया राजा संगीत कार है विजेंद्र प्रसाद स्क्रिप्ट राइटर है विरेंद्र हेंगडे समास स ठीक है इनका पिच्चर आप देखो के बाहू बली आर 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 बजरंगी भायजान गैंक्स अप वसेपूर ये नहीं बागी था ठीक है अनुराग भी नहीं लिखा है याद रहेगा राज सभा में चार नवीन सदस्य क्लियर है टोटल राज सभा में मनुनी सदस्य कितने रहत जिनको नियुक कौन करता है राजपती कौन से फिल्ट से होते हैं ठीक है विज्ञान से रहते हैं कला से रहते हैं साहित से रहते हैं और समास सिपा ठीक है विज्ञान कला साहित समास सिपा याद रहेगा ठीक है ज्यान से सुनना भई क्यूंकि आखरी में पूछा जाएगा क्लियर है मीडम तो ऐसे से नहीं करना है बोलना है पिछला जो बताया याद हुआ आपको सर बताओ अन्हीं लोहाटी को न रेलवे का तरमचारी कोई बोलेगा नहीं भाई बीच में CEO ठीक है याद रहेगा CVC के कारेवाहक प्रवीन कुमार सरवास्ताओ ठीक है याद रहेगा पका ठीक है आगे पढ़ते है अब नाम देखना अब्दूल फते उल्सिसी आता नहीं है जिसमें आप पानी पीते हो अब्दूल फते उल्सिसी ठीक है ये कौन है तो ये मिस्र के रास्पती है ठीक है कौन है ये मिस्र के रास्पती ठीक है अभी जब रिपब्लिक डे हुआ था तो उसमें ये मुख्यातीती के रुप में आये थे ठीक है अब्दूल फते अल्सिसी याद रहेगा मिस्र के रास्पति मिस्र मतलब कौन सा देश इजिप ठीक है अभी रिपब्लिक डे में मुख्या तीथी बन क्या है थे कौन अला जीजी नहीं अल सिसी अला जीजी तो वो है क्या है होटल राइपूर रेस्टोरेंट जो भी है उसके बाद कौन रिशी सोनक रिशी सोनक कौन है भारती मुल्क ठीक है मैं बता रहा हूँ फिर आपको चांस दूँगा बताने का उस टाइम मुम्दही नहीं जमाना ठीक है तो ये भारती मुल्के कौन है भारती मुल्के वैक्ति है जो ब्रिटेन के प्रधान मंत्री बने है आ रहा है समझ में, ब्रिटेन के प्रथम भारती मुल्क के प्रधान मंत्री चुने गए रिशी सोनक, याद रहेगा, अब ये कौन से पार्टी से थे, तो कंजर्वेटिव पार्टी से थे, क्लियर है, कौन से पार्टी से थे, कंजर्वेटिव पार्टी से, इतना याद रखो तो रिसी सोनक ब्रिटेन में भारती मुल्क के पहले प्रदान मंत्री, कौन से पार्टी? कंसर्वेट्व पार्टी. यह देखो, दिक रहा है? यह यह है. उसके बाद है, सी जिन पिंग, सी जिन पिंग, चाइना के प्रेसिडेंट है, और इनका कौन से कारकाल होगा? तीसका का याद है यह जो मुमोस बनाने वाले टाइब दिख रहा है वही है कौन? सी जिन पिंग आ रहा है खायो मुमोस ठेक है सी जिन पिंग याद रहेगा तो यह तीसरे बार राश्पती के पत पर चुने गए हैं कौन से देशके? चाइना के और इनका कारकाल सबसे लंबा है याद रह गए मेडम बाल खुलने के बाद अच्छे सा दूरा है क्या होगे ठीक है सीजिन पिंग कौन है चाइना के रासपती ठीक है कौन से नमबर का कारकाल है ठीक है रिसिशी सोनक ठीक है याद रहेगा अब देखना भारती जो अंतराश्टी प्रतिनिदित्व के लिए चुने गए ऐसे भारती जो अंतराश्टी प्रतिनिदित्व के लिए चुने गए तुनका नाम देखना तो पहला कौन है सिफाली जुनेजा ठीक है सिफाली जुनेजा परिवहन समीती की अध्यच बनाई गई है कौन सिफाली जुनेजा याद रहेगा जैसे कोई गाड़ी परिवहन मतलब गाड़ी से रिलेटेड है न कोई गाड़ी चलाते रहे तो अपन बोलते है न भाई सेफल जाना है कि नहीं तो सेफली मतलब सेफाली और क्या परिवहन याद रहेगा सेफाली परिवहन ठीक है पीछे मेडम सेफाली परिवहन याद रहेगा आपको उसके बाद विमल एन पठेल यह क्या है अंतराश्ट्री विधी आयो के सदस्य हैं कौन विमल एन पठेल विमल से क्य याद आता है ठीक है तो विमल बोलो जुबां के स्री याद आता है कि नहीं ठीक है तो यहाँ पर विधी का मतलब होता है कानून तो विमल खा रहे हो मतलब कानून का उलंगन है तो आज से नहीं खाना ठीक है सर तो विमल खा रहे हो मतलब कानून का उलंगन कर रहे हो तो क्या अंतराश्ट्री विधी, समझे दीदी, ठीक है, उसके बाद, रूचीरा कमबोज, रूचीरा कमबोज, अब ये क्या है, UNSC में आतंकवादी, आतंकवाद रूधी समीती की अध्यक्ष नामित हुई है, कौन, रूचीरा कमबोज, अब वो कमबोज को याद रखना और इधर आ आतंकवादी को मार देंगे तो बोज थोड़ा कम हो जाएगा कि ने, तो कम बोज आतंकवादी, विमल, कानून, मतलब विधी, अंतराश्टी विधी, समझे, भाई, ठीक है, सिफाली जुनेजा, सिफाली परिभान, याद रहेगा, ठीक है, क्लियर है, आपको सर, समझ आ र उसके बाद है, अनिल सोनी, अनिल सोनी, युएणो के फाउंडेशन के प्रतम CEO निःख्तू हैं, कौन, अनिल सोनी, अब सोनी वर्ट को अपन पंजाबी में क्या बोलते, पंजाबी में सोनी का मतलब सुन्दर, सुन्दर कैसी दिखोगे, जब foundation लगाउगे, है कि ने, तो UNO Foundation के प्रतम CEO, कौन निप्थु है, अनिल सोनी, कैसे दिखोगे सुन्दर, Foundation लगा आगे तो, मतलब यहाँ कोई Foundation लगा कि नहीं है, उसके बाद, ठीक है, ठीक है, उसके बाद कैलास सत्यार्थी, ठीक है, अब कैलास सत्यार्थी, अब वकील लोग का काम क्या रहता है, सब सच सच उगलवा लेना, है ना, तो यहाँ पर सत्यार्थी, याद रहेगा, किसका काम रहता है सच उगलवाने का, वकील लोग का, तो एडवोकेट आ रहा है, तो UNO में SDG एडवोकेट बनाए गए, कौन, कैलास सत्यार्थी, सब को समझ आ रहा है, इतना जो नाम बता है, सब को बोलता है, उसके बाद विमल and पटेल, विमल मतला, विमल खाओगे मतलब कानून का उलंगन है, विधी का उलंगन है, ठीक है, उसके बाद रुचिरा कम बोज, आतरंग बास से रिलेटेड है, अनिल सुनी, पाउंडेशन, कैलास सत्यार्थी, एड़ोके, ठीक है, इतना या आईमेप की प्रधम, डिप्यूटी मैनेजिंग डिरेक्टर है, इसका मतलब क्या होता है, डिप्यूटी मैनेजिंग डिरेक्टर, उप्रबन के निदेशत, याद रहेगा, तो गीता गुपिनात कौन है, आईमेप की डिप्यूटी मैनेजिंग डिरेक्टर है, ठीक है, आर नाम याद रहेगा ठीक है अरे आपी का नाम है क्या उसके बाद अजय माथूर ठीक है ये क्या है सौर गट बंधन के महा निदेशक है किसके सौर सौर मतलब सौर उर्जा सूरज ठीक है और यहाँ पर क्या रहे है माथूर माथूर में याद रख लेना माथा याद रखोगे क सबसे पहले एफेक्ट माथे कोई पगड़ता है ठीक है तो सौर गट बंधन याद रहेगा मेडम सब याद हो रहे ठीक है आपको पुरा टिरिक से है ठीक है मेडम उसके बाद अजय मलहुतरा अजय मलहुतरा ठीक है तो यह क्या है सलाकार समीती के अध्याट्स अब इसको कैसे याद करोगे मलहुतरा तो कई लोग बोल देते थे माल जो समार रहता ना भाई कोई भी वस्तू उसको माल बोलते हैं की नहीं आप लोग जो समझ रहे हो वो नहीं ठीक है तो पंसला देते अपने दोस्तियार को भाई ये चीज मत खरीद, ये माल मत खरीद, इसको खरीद ले, तो वो, ठीक है, समझ रहे हूँ, आप लोग जो समझ रहे हूँ, वो नहीं, कई लोग उसको भी समझ के उन लोगों को ज्यादा सला देते लड़के लोग, है की नहीं, ऐसे किसी कु देते हूँ, याद रहेगा, उसके बाद, याद रहेगा सलाकार समिथी, कभी भुलोगे तो नहीं न, ठीक है, उसके बाद कृष्णा, स्री निवासन, ठीक है, निवासन में निवास आ रहा है, अब आपका निवास कहा होता है, घर वर छोड़ो भारत में होता है, है न, अ अब भारत कौन से continent में आता है एशिया में तो ये एशिया वो प्रसांत विभाग के निदेशक है ठीक है कौन कृष्णा स्री निवासन तो ऐसा याद रख लेना आपका निवास कहा हो रहा भारत में भारत कहा है एशिया में तो एशिया वो प्रसांत विभाग के निदेशक उने गए क्षिना Rinivasan ठीक है उसके बाद किसुब्रमन्यम सुब्रमन्यम ये क्या है कार्यवाही निदेशक है कार्यवाही अब सुब्रमन्यम का मतलब समझ ले सुबा यहाँ से पढ़ ऐसा हा रहे है तो हम सुबा उड़ते ही अपने कार करने चालू कर देते न जो भी काम रहते है जो भी कार है रहते है सुबह से ही करना चालू कर देते है है की नहीं कोई ऐसा है जो रात कोई करता है सुबह से करता है ठीक है जो भी कार है सुबह से तो सुब्रमन्यम कार्यवाही याद रहेगा इतना याद हुआ आपको सर आपको मेडम पक्का गिता कुपीनात को ओन है फिर आजय मलोतरा आजय माथोर सौरी नहीं सौर सौर गट बंदन ठीक है याद रहेगा एक बर और बता रहेगा याद रख लेना सिफाली जुनेजा परिवहन समीती की अध्याक सब साथ में बोलते जाना ठीक है जब बोलने बोलता हूँ तब बोलना है जब चुप रहने बोलता हूँ तब चुप रहना है ठीक है सिफाली जुनेजा परिवान सभीती की अध्याग्ज विमल एन पटेल अंतरास्ट्री विदियायो की सदासे रुचीरा कमबोज आतंगा दिया है अनिल सुनी ठीक है कैलास सत्यार्थी गीता गोपिनाथ डेप्यूटी मैनेजिंग डिरेक्टर अजय माथूर सौर गटपंधन के महानिदिशे अजय मलहूतरा क्रिशन स्री निवासन केश सुग्रमन्याम ठीक है इतना क्लियर हुआ स्री जेंपिंग ठीक है तीसरे नमर की कारकाल ठीक है इनका तीसरा कारकाल है याद रहेगा रिसी सोना कौन से पार्टी के है कंसर्बेटिव पार्टी ठीक है क्लियर हो रहा है मेडम आपको आपको हो रहा है ठीक है उसके बाद अमिताप कांथ अमिताप कांथ कौन है जी ट्वेंटी सिखर संबिलन के भारत के नए शेरपा नियुक्तु में तो जी ट्वेंटी सिखर संबिलन होता है तो भारत की शिर्पा कौन बने अमिताप का शिर्पा मतलब जो भारत को रिप्रेजेंट करेगा तो G20 सिखड संबेलन में भारत को रिप्रेजेंट कौन करेगा अमिताप का कौन करेगा अमिताप का अब G20 सिखड संबेलन में कितने देश रहते हैं 19 प्लस 1 अब 19 देश होते हैं ठीक है और एक क्या होता है European Union ठीक है यूरोप के देशों का संगठन है ना ये यूरोप में बहुत सारे देश है छोटे छोटे उन सब देशों का संगठन है European Union अब इसके अंदर कितने देश आते है तो इसके अंदर आते है 27 ठीक है इसके अंदर 27 आते है clear है याद रहेगा ठीक है दीख रहे कौन अमिताप का ठीक है समझा है आपको ठीक है बढ़िया है ठीक है आगे पड़े अब देखना कुछ ऐसे वेक्टिव ते जिनका निधन हो चुका है तो ये कौन है फुटबॉल खिलाडी जिनका नाम है पेले ठीक है क्या नाम है रियल नेम नहीं है दिया गया नेम है पेले जिनको ब्लैक पर्ल भी बोले जाता है क्या नाम है पेले इनका असली नाम पढ़ सकते हो तो ये देखो ठीक है बोलते बोलते देख ले दात बात मत तूर ले ना भाई एडसन और येंटिस डो नेसी मेटो के बाई ये नाम है ठीक है के बाई ये बोलत है दाई याद रहेगा तो ये खिलाडी कहां के थे ब्राजिल के खिलाडी थे ये एक ऐसे खिलाडी है जो की तीन वर्ल्ड कप जितने वाली टीम का हिस्सा रह चुके है ठीक है तो पेले कैसे खिलाडी है जो तीन वर्ल्ड कप जितने वाली टीम का हिस्सा रह चुके है ब्राजिल के खिलाडी थे नाम है पेले ब्लैक पल के बई ठीक है याद रहेगा पिले का नाम उसके बाद सिंजु अबे ये जपान के पूर्व प्रधान मंतरी थे पूर्व कैसे हो गए क्योंकि इनकी हत्या हो गई है ठीक है कोई किसी ने गोली मार के इनकी हत्या कर दी किसकी सिंजु अबे की कौन थे ये, जपान के पूर्व प्रधान मंतरी, भारत की तरफ से इनको एवाड दिया गया, 1 वर्थ 2021 में, 1 वर्थ 2022 में, 2021 में कौन से एवाड दिया गया, भारत के नागरिक सम्मान पद्मवीबूशन दिया गया, ठीक है, 2021 में पद्मवीबूशन, ठीक है, और 2022 में, नेता जी और ये लेता जी ठीक है तो 2021 में पद्मवी बूशन मिला इसको सिंजु अबे को अबे नहीं एबे तो 2022 में नेता जी अबॉड याद रहेगा कौन ते सिंजु अबे जपान के पूर प्रदान मंत्री जिनको दो अबॉड मिला है इंडिया से 2021 में 2022 में पद्मवी बूशन और नेता जी उसके बाद महरानेनी अलीजाबेद दुती है ठीक है महरानी अलीजाबेद दुती इनका भी अभी फिलाल निधन होग चुका है 96 पर्स की उम्र में 4 साल और हो जाता तो 100 साल ठीक है तो यह है कौन महरानी अलीजाबेद दुती है इसके बाद एक और जो बना राजा बना एक जन किंग चार्ल्स याद रहेगा ठीक है यह सबसे उम्र दराज महरानी है जितने भी पुरे देश-वीदेश में जो भी महरानी है उसमें सबसे उम्र दराज थी है क्योंकि इनका उमर कितना है 96 वर्स clear है उसके बाद है मिखाईल गोरबाचो ठीक है नाम पढ़ लोगे मिखाईल दबोचो नहीं गोरबाचो है मिखाईल गोरबाचो याद रहेगा ठीक है तो यह USSR मतलब सोवियस संग के अंतिम राजपती थे कौन मिखाईल गोरबाचो कहां के अंतिम राजपती थे ठीक है सोवियस संग के अंतिम राजपती थे अभी सोवियस संगी अलग 15-15 देश में बढ़ चुका है अलग-अलग तूटके 15 देशों में बढ़ चुका है ठीक है मिखायल गोपर बोला था ठीक है तो वो सोवियस संग के अंतिम राश्पती थे आरहा समझ में सोवियस संग क्या समझ आया आप लोग को मैडम नहीं आया है बताओ सोवियस संग एक बहुत बड़ा देश था पहले अब उसको 15 हिस्सें डिवाइट किया गया है ठीक है पंदरा अलग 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 देश में बाट दिया गया है उसमें से एक देश कौन है रशिया है ठीक है जब रशिया अलग नहीं हुआ था सब देश एक साथ है तो उसको यूद होता है जिसको बोलते है शीत यूद शीत यूद मतलब कोल्ड वर तो अमरिका और सोवियस संग के बीच में यूद होता है तो उसको सांथ कराने में एहम भूमिका निबाता है कौन मिखाईल गोरबाचो ठीक है अमरिका और सोवियस संग के मध्य यूद होता है उसक समाप्त करने में एहम भूमी का कौन नी बात है मिखाईल गौरबाचो इसलिए इसको सांती का पुरुषकार मिलता है 1990 में सांती का नोबल सम्मान मिलता है ठीक है याद रहेगा clear आपको clear मेडम बताओ गीता को पिनात कौन है ठीक है याद रहेगा गीता को पिनात कौन है आपको और सी जिंपिंग इन लोग क्यों असरे मेरे को समझनी आ रहा है ठीक है आगे दिखते है इनका नाम है डेस्मन्ट टू-टू क्या नाम है टू-टू डेस्मन्ट टू-टू याद रहेगा तट्डू नहीं टू टू डिस्मर्ट टू दक्षीन अफरीका का आर्क बायशॉप कहा गया है इसको किसको डिस्मर्ट टू को अब जैसे चर्च में पादरी रहते हैं पादरी कोई बूला जाता है बायशॉप क्या बोला जाता है ठीक है bishop जो भी देख लो आघा है समझ में अब बहुत सारे bishop का बाइशोप का जो head रहा है उसको क्या बोलते है arc bishop याद रहेगा बहुत सारे bishop का head कौन है arc bishop इसको दक्षीन अफरिका का क्या कहा जाता है arc bishop याद रहेगा bishop मतला church के पाद्री दक्षिन अफ्रिका में रंग बेद की विरुद थे वहाँ पर काले गूरे का बहुत बेद होता है न तो इसके विरुद थे ये इनको 1984 में सांती का नोबल पुरुसकार मिला है इसको डेस्मन्ट टूटू को 1984 में सांती का नोबल पुरुसकार मिला है अभी 1990 में किसको मिला था मिखाइल गुर्बाच्चो गुर्बाच्चो क्या थे तीन रास्पती थे सोव्या संके ठीक है अडेस्मन टूटू डक्षीन अफरिका के शक नहीं थे ठीक है डक्षीन अफरिका में रंगभेत के वरूथ थे 1984 में शान्ती का नोबल पुरुषकार मिला है किसको डेस्मन टूटू को कब मिला है 1984 में 1990 में किसको मिला है मिखाइल गुर्बाच्चो ठीक है गाली उली नहीं देना गुर्बाच्चो बोलना है याद रहेगा आपको मढ़ा ठीक है बताओ भाई चाइना क्राश्पती कौन है दोनों में कोई भी बता दो से जिन पिंग और जपान की पुर्प्रदानमत्री कौर संजू सिंजू अबे ठीक है याद रहेगा सिंजू अबे को दो एवर्ड कौन सा मिला भारस है बुशान है कि विबुशान है कम मिला है ठीक है नेताजी एवर्ड मिला ठीक है उसके बाद है इला भट ये कौन है इला भट है ये समाज सेविका है कौन इला भट क्या है समाज सेविका सोशल वरकर है कौन इला भट अब 1972 में समाज सेविका है तो सेवा संगठन किस ठापना की किसने इला भट कौन है समाज सेविका है तो 1972 में सेवा संगिठन की स्टापना की समास सेवी का सेवा किसमें 1972 में याद रहेगा अब इसमें जो भारत में महिला स्वासायता समू है समू का प्रथम मौडल माना जाता है इस सेवा संगिठन को क्या माना जाता है भारत में जो महिला स्वासायता समू है उसका पहला मॉडल माना जाता है याद रहेगा स्वासायता समू होता है महिलाओं का ग्रूप होता है ठीक है जो BPL महिलार जो रहती है उनका एक ग्रूप रहता है जिसको बोलते स्वासायता समू उस ग्रूप में रहे के कुछ बिजनेस करते हैं या कुछ काम करते हैं उनलोग मिलके ठीक है उसी क्या बोलते हैं पने स्वासायता समू ठीक है स्वासायता कर रहे हैं याद रहेगा स्वासायता समू पता चला तो 1972 में जो सिवा संगठन का इसापना हुआ है ठीक है तो जो भारत में पहला महिला स्वासायता समू उसका पहला मॉडल है ऐसा माना जाता है किसको ये सिवा संगठन को जिसका इसापना कब हुआ था 1972 में कौन किया था कौन थीला भट समाज सेविका थी, सोशल वर्कर भी थी ठीक है, याद रहेगा, ठीक है फिर ठीक है, 1974 में, अब यहाँ पर क्या है, यह समाज सेविका है 72 में सेवा संगठन बनाई, 74 में सेवा कॉपरेटिव बैंक के स्थापना की तो सम में सेवा सेवा आ रहा है समाज सेविका, 72 में सेवा संगठन, 74 में सेवा कॉपरेटिव बैंक याद रहेगा, कौन? अलिया भट नहीं, क्या है? इला भट भाई अलिया भट की थे? ठीक है? याद रहेगा? का ना में? इला भट उपलबदीन को क्या-क्या मिला है अवार्ड क्या-क्या मिला है रह्मन मैक्सिस के अवार्ड 1970 में पदमश्री 85 में पदमभूशन 86 में इंद्रा गांदी सांतीप सम्मान 2011 में तो जितना याद रख सकते उतना याद रखना ठीक है उसके बाद इनको तो जानते हो न सब लता मंगेशकर जानते हो न भाई नहीं जानोगे तो फिर एकदा मातंग हो जाएगा यह लता मंगेशकर इनको क्या बोलते थे भारत की स्वर कोकिला ठीक है लेकिन इनका मून लाम क्या है हेमा मंगेशकर RS मज में मून लाम हिमा मंगेश का लोगप्रियुपादी भारत की स्वर को किला इनको हर तरीके का वार्ड सब मिल चुका है ठीक है तो पहली बार मिला था पद्म भूशन ठीक है पद्म भूशन मिला 1969 में क्या लिखा है 69 फिर 10 साल जोल देना 79 कुछ नहीं मिला 89 में डादा साप फल के अवार्ड क्या मिला 1999 में फिर 10 साल चले जाओगे तो पद्म भी भूशन याद रहेगा फिर 10 साल चले जाओगे तो फ्रांस का सर्वुच नागरिक सम्मान 2009 में क्या है लीजन ओफ ओनर 10 साल एट कर लेना फिर बीच में ये 2000 एक है भारत रचा है ठीक है जो भारत का सर्वुच नागरिक सम्मान है याद रहेगा 69 फिर 79 छोड़ देना फिर 89, 99, 2009 फिर एक बीच में आएका 2001 याद रहेगा येर इसली याद हो जाएगा आपको इसली याद हो जाएगा इसली लता भंगेशकर जी ने ऐसे अपॉड लिया है ठीक है तद 10 साल के गैप में 69, 89, 99, 2009, 2001 ठीक है पहले क्या था पद्म भूशन फिर दादा साहब फिर पद्म वी भूशन फिर फ्रांस का सरकुशनाघिक सबमान फिर महारत रहत क्लिएर रहेगा मेंडम क्लिएर रहेगा सर आपको ठीक है आपको सर समझ आ रहा है confuse जा रहा है तो यहां बढ़ जओ ने यहां पर बढ़ जओ confuse मत रहे है भी फिस फिस दिये हो तो पूरा ठीक है कोई बात नहीं अब दिख रहा है ठीक है दिख रहा है आपको आपको मैंड़ा है ठीक है आपको ठीक है आर्मीम जाएगा भाई अपना उसके बाद राकेश जुन-जुन वाल है ना तो भारत की शेयर मार्केट के क्या कहे जाते है इनको बिग बुल कहे जाते है किसको राकेश जुन-जुन वाला को और इन्होंने एक एयर लाइन्स कमपनी को भारती ओडियन चेतर में शामिल किया जिसका नाम है अकाशा एयर लाइन ठीक है कौन से एयर लाइन को शामिल किया Akasha Airline को याद रहेगा Share Market के क्या है Big Bull समझ गए समझ गए आपको याद हो रहे मेडम राके जुन जुन वाला कौन है वो है Big Bull है वो तो नहीं है वो कहीं है बारा के Share Market के Big Bull है और कौन से Airlines Company को शामिल किया याद रहेगा ठीक है उसके बाद MK प्रसाद ये क्या है परियावरन विद जिनोंने केरल के Silent Valley में सदा बाहर वर्षा वनों की रक्षा ये तु एहम भूमी का निभाई थी सदा बाहर वन मतलब जो हमेशा हरा बरा रहता है सदा बाहर मतलब Evergreen Forest जो हमेशा हरा बरा रहता है पानी भी वहाँ जादा गिरता है तो पानी जादा गिरने वज़े से वहाँ के जो वन रहते हैं पेडों की उचाए बहुत लंबी लंबी रहती है आरह समझ में सूरज की रोशनी भी जब पढ़ती है तो जमीन तक नहीं पहुच पाता उतना वहाँ थोड़ा अंदेरा अंदेरा रहता है तो सदा बहर वनों की रक्षा के लिए एहम भूमी का निभाई किसने एहम के प्रसाद लिए सदा बहर वन मतलब हमेशा हरा भरा वन ठीक है आपका मन भी क्या रहना ची हरा भरा ठीक है याद रहेगा आपको पीछे सर clear है आपको आ रहे समझ सदा बहर वन समझा है ऐसा वन जो हमेशा हरा भरा रहता है ठीक है कौन है तो एहम के प्रसाद याद रहेगा क्या पूरा कर्म हो फिर जाओ तो एहम के प्रसाद कौन है परियावरेण विद्धें जिनका काम क्या था किरल के साइलेंट वैली में जो सदा वाहरबन है उनकी रक्ष्छा में एहम भूमी कने भाई किसने एहम के प्रसाद में ठीक है उसके बाद राकेश जुन-जुन वाला कौन है पेर मार्केट के बिग बोल कौन से यह लैंज को सामिल किया जो बोलते नहीं दिखेगा उससे पूरा बुलवाया जाएगा ठीक है बलरामपुर वाले उसके बाद लता मंगेश्वर मंगेश्कर लोगपरियुपादी क्या है ठीक है मूल नाम क्या है कौन कौन सा पॉट मिला पद्मभूसन वीबूसन सब एक साथ वीबूसन नहीं मिला दादा साब मिला दादा साब के बाद मिला वीबूसन ठीक है आगे बढ़ता है इला भटका क्या था क्या है ये समाज से भी का है 1972 में क्या इस्थापना किया 1974 में सेवा कॉपरेटिव मिखाइल गोरबच्चो सोवियस संग के आखरी राशपती अमरिका और सोवियस संग के पांसर यूद सीत यूद उसको समाप करने मेहम भूमिका सांतिक पुरुसकर डेजमन टूटू दक्षीन अपरिका के आर्क भीशप दक्षीन अपरिका में रंग बेद की विरुद थे और 1984 में सांतिका नोबल पुरुसकर तो 1990 में किसको मिला वो वो नहीं है यह दर वो उधर है महरानी अलीजाबेट के बारे में पता है सिंजु अबे ठीक है सबसे लंबा कार काल था इनका भारत के तरब से दो अवोट दिया गया है 2021-2022 21 में पद्म अभी भूशान और 22 में नेता जी अवोट ब्लैक पल ब्राजिल के थे तीन बार वर्ल्ड कप जितने वाले तीन के सदस्य थे असली नाम ठीक है हसलो फिर आपसे बूचेंगे ठीक है बिर्जु महराज इनका भी भाली में निदन हुआ है बिर्जु महराज का तो ये क्या थे कथक समराट थे ठीक है तो मैं क्या करूँ तो बिर्जु महराज क्या थे कथक से थे इनका मूनलाम क्या है बिर्जमोहन मिश्रस याद रहेगा ठीक है उसके बाद IMF के बारे में देख ले न IMF का काम क्या होता है क्या है Full Form International Monetary Fund ठीक है जो कमजोड़ दिस रहते हैं जिनके पाद ज्यादा पैसा कोड़ी नहीं रहता उनको ब्याज में पैसा देने का काम करता है कौन IMF याद रहेगा ठीक है सुनते हो के पाकिस्तान ने बहुत करजा लिया IMF से तो विस विस्तर पर आर्थिक रूप से जो कमजोड़ देश को ब्याज देना ठीक है पैसे उधार में देना और उनसे ब्याज लेना क्यूं देते हैं पैसा ताकि अंतराश्टिव है पर सुविधा जनक तरीके से हो सके करके याद रहेगा ठीक है मैनेजिंग डिरेक्टर कौन है क्रिश्टलीना जॉर्जी पा और डिप्यूटी मैनेजिंग डिरेक्टर कौन है गीता गोपीना और मैनेजिंग डिरेक्टर क्रिश्टलीना याद रहेगा इसके मेंबर कितने कंट्री है 190 कंट्री इसके मेंबर है हेड़ कॉर्टर का है वासिंग्टन डी-सी में इस थापना हुआ था 27 दिसंबर 1945 IMF के बारे में इतना याद रहेगा Whole Form International Monetary Fund कितने दिस सदसे 190 हेड़ कॉर्टर का है Managing Director Deputy Managing Director क्या दे गिता को पिना उदर पीछे क्या उसके बाद UNSC United Nations Security Council इसका हेड़ कॉर्टर का है New York ठीक है इसका काम क्या है सांती और सुरक्षा बनाए रखना ठीक है To Maintain International Peace and Security सविधान पढ़े हो सविधान के कौन से अनुछेद में आता है Maintain International Peace and Security हाँ अनुछेदिंकावन में आता है ठीक है Article 51 में आता है ठीक है नहीं पढ़े हो तो discussion अभी मत करो अभी भी नहीं पढ़ोगे उसके बाद है UNHRC इसका फुल फॉर्म क्या है United Nation Human Rights Council जिसका हेड़कॉर्टर का है Geneva Susanland Human Rights है तो Human के राइट के लिए बनाएगे इसको जिसका हेड़कॉर्टर का है Geneva ठीक है याद रहेगा I.C.A.O. International Civil Aviation Organization Aviation मतलब उड़ियन याद रहेगा उड़ू उड़ियन ठीक है अब इसका हेड़कॉर्टर याद रखना Montreal Canada ठीक है Secretary General Juno Carlos उड़के गया नहीं तो कार में गया Carlos याद रहेगा ठीक है कहां गया Canada गया G20 का देख लो G20 में कितने 19 कंट्री और एक European Union जिसकी स्थापना 26 सितंबर 1999 में मेंबर्शिप 19 प्लस एक 19 कंट्री है और एक क्या European Union याद रहेगा किसके लिए होता है Global economy के discussion के लिए होता है आरह क्या होगे है ज़्याद होगे है हां ज़्याद होगे है तो अभी और कर नहीं है हां IMF का समझ आ गया UNSC सांती बनाने के लिए रहता है UNHRC Human Rights के लिए रहता है Geneva, Sugarland ठीक है ज़्याद रहेगा तो आज के लिए अपन करते इतना ज़्याद होगे है मिना ठीक गुर्री गुर्री देखा था बंद कर देना अपन करकुर्स जड़र परूंस